So hello and welcome back everybody to the another video of Minecraft. आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अपने पोजाव लॉन्चर में आप लोग Shaders को कैसे लगा सकते हैं, क्योंकि मैंने बहुत सारे प्लेयर्स को देखा है ऐसी गलती करते हुए जिसकी वजह से उनका गेम क्रैश हो जाता है Shaders यूज करते समय, या फिर गेम के अंदर उनका स्क्रीन ही ग्लिच हो जाता है। सो इसलिए आज के इस वीडियो में मैं आपको पूरा प्रोसेस बताने वाला हूँ जिससे आप लोग अपने गेम में Shaders वर्क करा सकते हैं। इसलिए इस वीडियो को पूरा देखना, नहीं तो आपका Shaders वर्क नहीं करेगा एंड आप मुझे बोलोगे। वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना जिससे मेरी हर एक नई वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। सो अब बात आती है कि सोडियम को यूज किस में करें, इरिस में या फिर ऑप्टिफाइन में। तो मैं आपको इसे ऑप्टिफाइन में ही यूज करने के लिए रिकमेंड करूंगा because OptiFine में आपका क्वालिटी अच्छा रहता है एंड ज्यादा लैग भी नहीं होता। बट अगर आप लोग सोडियम यूज करते हो तो उसमें आपके एफपीएस तो अच्छे आएंगे बट आपकी क्वालिटी बेकार हो जाएगी। एंड अगर क्वालिटी ही अच्छी नहीं आई तो Shaders लगाने का फायदा क्या होगा यार। अब जल्दी से मैं आपको बता देता हूँ कि इसे लगाना कैसे है। सबसे पहले तो आपको अपने पोजाव लॉन्चर को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे चल जाना होगा सेटिंग्स में। यहाँ पे आने के बाद मैं जो जो कर रहा हूँ वैसा वैसा आपको भी कर लेना है। जैसे जैसे मेरी सेटिंग्स है वैसे भी आपको अपनी सेटिंग्स कर लेनी होगी। यहाँ रेजुलेशन आपको 100 कर लेना होगा। कुछ लोग कहते हैं कि कम करने के लिए, बट आपको 100 कर लेना होगा इसे। एंड इसके नीचे जितने भी ऑप्शन है आपको सबको इनेबल कर देना होगा। Then आपको बैक आके इस पेंसिल वाले आइकन पे क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे रेंडरर को जिंक पे सेव कर देना होगा। अगर आप लोग इसे होली या एंजल पे सेव करते हो तो यहाँ पे आपका गेम क्रैश होने का या फिर स्क्रीन ग्लिच होने का चांस बना रहता है। सो अब आपको अपने गेम को स्टार्ट कर देना होगा, यानी कि आपको प्ले पे क्लिक कर देना होगा। हमारा गेम ओपन हो चुका है। अब हम लोग जाके देखने वाले हैं अपने वर्ल्ड में कि क्या हमारा Shaders वर्क करता है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि मेरे पास बहुत सारे Shaders पड़े हुए हैं, तो चलिए इसे ट्राई करते हैं। सो हम लोग अपने वर्ल्ड में आ चुके हैं। चलिए देखते हैं कि क्या हमारा Shaders वर्क करता है। एंड यहाँ पे लैग भी होने वाले because हम लोग जिंक रेंडर में यूज कर रहे हैं इसे, बट उससे पहले अपने वर्ल्ड को रेंडर होने देते हैं जिससे लैग थोड़ा कम हो जाए। सो अब हम लोग जल्दी से अपने Shaders को लगा लेते हैं, देखते हैं कि क्या हमारा Shaders अच्छे से वर्क कर रहा है या फिर हमारा गेम क्रैश हो जा रहा है। मैं यहाँ पर चोकोपाई लाइट shader यूज कर रहा हूँ, आप लोग जो भी हो सके वो Shaders यूज कर सकते हैं। बस ये ध्यान रखना कि वो Shaders लाइट हो। एंड आपको अपने Shaders की क्वालिटी बिल्कुल कम नहीं करनी है because उससे आपका गेम पूरा भद्दा देखने में लगता है। सो अब हमारा Shaders तो लग चुका है। अब देखते हैं कि अपने वर्ल्ड में कितना एफपीएस आता है एंड कितना क्वालिटी अच्छा होता है। आप लोग यहाँ पे Shaders की सेटिंग्स भी कर सकते हैं यहाँ से आके। अब हम लोग बैक टू गेम कर चुके हैं एंड गाइस सी this, हमारा Shaders वर्क कर रहा है। मैंने आपको पहले ही से बोला था शुरू शुरू में तो आपका भी गेम लैग होगा, बट उसके लिए टेंशन मत लेना। थोड़ी देर के बाद आपका गेम स्मूथ चलने लगेगा एंड आपका Shaders भी वर्क करेगा जैसे मेरा कर रहा है। सो हाँ, वीडियो में बस इतना ही था। चलिए मिलता अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा। एंड हाँ, लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना because हम लोग 1.1 के के बहुत करीब हैं।